अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए सुड्स है вас बाल उनेतो फौल से इंदे घालयो है विडियो विडर मासा भाद्पित्ट में प्रपकाथ ऑगा इंदे पृडिए पुड्री विडियो गया है heav ओडानिय। पुने पिना है बट्रों कि हैं इनीज değil पुने इन ऎनो पुस्भासै इन ऑस्वेन पुने इन आफो-सरी पुने इन चनफुर कि अज़ पिर उधरे या चाहिए ये ये वाउ चुना थी थाए ये पाउ चुना थी थाए पैसे रहे है का से कि अज़ आई डी एज एलप हेल्प किसने लिखाई ये तुमारी कलाई पर है किसने लिखाई किसने लिखाई किसने श्रिया दरा बात करो इससे लगता है बहुत डरी हुई है अगर तुम हमें कुछ बताओ की नहीं तो हम तुमारी मदद नहीं कर पाएंगे डरो मत जो भी है सब सच सच बता दो कौन हो तू तुम्हारा नाम क्या है तुम जोरी क्यूं कर रही थी सर ये कुझ बाशा है वो शर ये तो अपरिकन बाशा है चुपराओ देखो ऐसे चुप मत बैठो बताओ हमें कौन हो तूम कहा से आई हो ये जो लिखा है ना C.I.D. हम है C.I.D. तुझ समझ मेरे रही है या नहीं है सर लगता ऐसे भूख लगी है पहले कुछ खाना किला दे इसे पहले कुछ खाना किला दे इसे दी जो इसे चलो तुम मेरे साथ चलो चलो अब हमसे अरे संबल कर दो क्या हुआ इश है जल्ले साथ लिए जाए जल्ले से आसवाड ले जाए हाँ साथ अंगर सुपर तूम जाओ साथ के उठो संबल के कमाल है सर इस लड़की के हाथ पर लिखा हुआ है किसी और ने लिखा है किसी और ने यह तो बेचार हिंदी तक बोलना नहीं जानती है असर इसके हाथ पर जिसने भी यह सब लिखा है तो जरूर हमसे कोई मदद चाहता है जल्दी से जल्दी पता लगाना पड़ेगा कि यह सारा माजरा क्या है येकिन कैसे से एक काम करते हैं जिस बस्टॉप पर यह लड़की इस दुकांदार से मिली थी उसी बस्टॉप से पूछता शुरू करते हैं यहापे सोई थी वह औरा साब उधर सोई हुए थी यह सामने वाली दुकान मेरी है सर्थ सर उसकता है उस अवरत को किसे ने इस बैस्टाइंड पे लागे छोड़ दिया वह सकता है कि उन पैसेंजर से कुछो जो रात को यहां पे सोई होगा कि उनमें से जरूर किसी ना किसी ने उस अवरत को देखा होगा यहां सर्थ आपने इसको देखाया कहीं इस अवरत को यहां पे बस्टॉप पे देखा आप लोग ने तो नहीं देखा पर एक बिखारीया सोता आराक को शायद उसने देखा होगा पताप आए है आई है सर यही है वो आग्मी वैसाँ इस वरत को आपने यहां पे बस्टॉप पे देखा था कि भी आप देखा ना साब यहां फोटे पे लिटी थी जरूरत को तुम ने यहां पे बस्टॉप पे अतरा कि देखा किया साप, वो अपने आप थोड़े ही आई थी, उसको तो लाए गया था साप, साप, बताओ बाद क्या, क्या जानते हैं उसके बारे साप, रात करीब दो बजे, जीप में दो लोग इसको लेकर यहां आये थे और इसको छोड़ कर यहां से चले गए साप, वो औरत चीखी चिला ही नहीं? नहीं साप, शायद भी होस थी, यह हो सकता हो नीद में हो तुमने गाड़ी का नंबर रोट किया, कुछ याद है तुम्हें? साप, बहुत अंदेरा था यह सब तुम्हें अजीब नहीं लगा? तुम उसे औरत की मदद कर सकते थे मैं किस-किस की मदद करूँ, ऐसा तो पहले भी हो चुका है मतलब? इससे पहले भी दू बार ऐसा हो चुका है कुछ लोग औरत को लेकर यहां आते थे और छोड़ कर चले जाते थे मैं खुद के मदद नहीं कर सकता, साब तो उसके क्या मदद करेगा? इसका मतलब इससे पहले भी दो ओरतें उस दरिंदे का शिकार हो चुकी लेकिन सर अभी तक हमारे पास सुन दोनों औरतों के गयब होने के जानकारी नहीं है हाँ क्योंकि उन दोनों के हाथ पे CID हेल्प नहीं लिखा हुआता है सर अब क्या करें? उस औरत के होश में आने का इंतजार है सालूंके साब उस औरत के साथ में यह आस्पिटल में जहां पे उसका इलाज चल रहा है अब इस केस की तेयर तक सालूंके साब भी पहुचा सकते हैं अब कैसी तब यह थे इसकी? पहले से बहते रहे वस और क्या बता सकता इसके बारे में? बस दो बातें पता चली है एक तो यह कि इसके खून ने हमें एक ऐसी दवाई मिली है जिसकी वज़े से यह अपनी याद़ाश दुखो बैठी है क्या? जर इसलिए इससे अपनो नाम नहीं आना रहा था यह कौन है? कहां से आई है? इसके साथ क्या हुआ है? इससे कुछ पता नहीं इस और पूरी तरस से याद़ाश चली गई है और दूसरी बात दूसरी बात है यह backward इसके पेट की सर्जरी की गई है इसका पेट काटा गया है और लगबग 25 गंते पेले ही वापस से टांके लगा कर पेट सिला गया है वो भी सस्ते वाले नायलोन डागे से पेट को खाटा है तो कहीं इसका कोई औरगन तो नहीं निकाल लिया इसके किसी अंग की चोरी नहीं हुई तो फिर क्या हो सकता है क्यों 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 काटा होगा इसका पेट ये बात अभी पताने लगी है सर इस अवरत को तो कुछ रादी नहीं है अगर से होच भी आ गया तो भी हमें कोई जानकारी नहीं मिल पाएगे पता लगा लेंगे निखिल पता लगा लेंगे वो दो अरथें बिलकुल ऐसी दो अरथें जिनको इसी हालत में छुड़ा गया था उस बस्टॉप पर उन दो अरथों के बारे में पता लगा आसपास जितनी भी हॉस्पिल्से वहाँ जाकर के पूश्टाच करो पता लगा उन दो अरथों के बारे में कोई न कोई सुराग तो जरूर मिल जाएगा अरे कि शल्यानत कुछ नहीं पता चला है एक ही हॉस्पिटल बचा हुआ अब स्टिटी हॉस्पिटल वह चल के देखते हैं साब हम लोग सी आईडी से एक लड़की के बारे पर कुछ पूश्टाच करने थी सी आईडी जी आँ सी आईडी इस फोटो को ध्यान से देखिए और बताईए कि क्या ही ये लड़की अपना इलाज करवाने के लिए आपके हॉस्पिटल में आई थी ही जी आँ इस लड़की के पेट पे आपरेशन का निशान है काओ दे के लगता है मानो इस लड़की का अपरेशन दो तिन दिन पहले हुआ तो हम जाना जाहते हैं लड़की इस हॉस्पिटल में एड़मिट ही ती या नहीं सर ये तो ये तो क्या सर हमारे हॉस्पिटल में दो अर्तों की लाशे आई है वो औरतों की लाशे हैं? हाँ, sir! और उनकी वेश भूश आप तक्रीबन ऐसी ही थी और उनके गेहने भी तक्रीबन ऐसी ही है तो क्या उन दोनो औरतों की लाश ये अभी भी एक मुर्दा घर में है? हाँ सर, उन दोनों लाशों की शेनाक करने अभी तक कोई नहीं आया है, इसलिए वो दोनों लाशे मुर्दा घर में है जी कि तो इन दोनों लाशों को हम देखना चाहेंगे ठीक है सर, मैं अभी मौर्ग के इंचार्ज को बुला देती हूँ ठीस हेलो, आप जल्दी से लॉबी में आ जाएगे, सी आईडी वाले आएगे सर, वो आ रहे है सर जी कहिए आपके मुर्दा घर में जो दो औरतों की लावारिश लाशे पड़ी है, वो देखना चाहते हैं ठीक है यही है उन दोनों औरतों की लाशे इन दोनों की पोस्मोर्णम रिपोर्ट मिल सकती हैं, लेक याता हूँ अभी प्लीज यह रहे रिपोर्ट निकल, यह देखो पोस्मोर्णम रिपोर्ट में लिखा गया है के इनके पेट में जो घाव है वो अपरेशन की वज़े से नहीं है और जिस डॉक्टर ने पोस्मोर्णम किया है, उसका भी यही क्याना है, कि इनका उपरेशन नहीं किया गया है मतलब सर इनके शरीर से कोई भाग, कोई औरगन निकाला नहीं किया मतलब यह केस इल्लीगल औरगन ट्रांस्प्लांट का नहीं है, मामला पुछ औरी है सर, अगर इनके शरीर से कोई भाग निकाला नहीं किया है, तो फिर इनका पेट काटा क्यों वहापस सिल्वाय क्यों गया होगा यही तो मैं भी सोच रहा हूँ निकिल यह देखा तुमें, यह जो सिलाई करने के लिए धागे का इस्तमाल किया गया है यह देखो, यह सर्जिकल धागे बहुत ही घटिया क्वालिटीक है तुम यहाद है, सरलुके साथ भी कह रहे थे कि गुडिया के पेट पे जो टाके लगे थे उनमें भी इसी तरह के धागे का इस्तमाल किया गया था सर बस्टाइंट पर उस पेकारी ने बताया था कि उसने वहा पर तीन ओरतों को देखा था सर इसका मतलब हाँ हाँ, और वो तीनो औरते यही हैं दो यह और तीसरी वो गुडिया यह तीनो की तीनो मुंबाई के बाहर से आई है किसी एक ही जगा से सर नोटिस किया तुमने यह देख इनकिन फोटोस में सारी पहनने का स्टाइल, सजने सवरने का स्टाइल और कुडिया के बात करने का स्टाइल इन सब को देखकर लगता है कि ये तीनों ओरतें मुमबई से बाहर से ही आई हैं किसी एक ही जगह से सर अगर ये तीनों औरतें मुंबाई के बाहर किसी एक जगे से आई हैं तो इनके बाहर में पता किसे चलेगा पता चलेगा निखिल पता चलेगा हर बस्टॉप अर रेल्बे स्टेशन की खाकशाननी होगी फिर पता चलेगा नई साब मैंने तो नहीं देखा वक्का इस तरह के कपड़े पहने हुए कहीं नहीं सर यहां नहीं साब यहां पास पास दिखाई देती है तो प्लीज मुझे इनफार्म कीजिए यह मेरा कार्ड है इस पर मेरा नंबर लिखा हुआ है फोन कीजिए फ्लीज सर यह चटा बस्टॉप है लेगिन इस अवरत के बान में अब तो कुछ पता नहीं चलेगा निखिल अब बस्टॉप पे पता करना पड़ेगा जब तक यह पता नहीं चल जाता कि यह औरते आ कहां से रही है वो देखो इस और आपने भी पैसी कापड़े पहन रखे है आँ से अरे सुनिये देखें के कपराईये मात हम लोग सी आईडी से आँ आँ देखें दरिये में कुछ नहीं होगा आपको यह सवरत को देखें जानती है आप इसे जानती है अच्छे यह बताईए कि आपका नाम क्या है टहां से आई यह नहीं है निलगिरी का जंगले इस निलगिरी का जंगले आखिर इन भोली भाली अंपड ओरतों को निलगिरी के जंगल से मुंबई क्यों लाया जा रहा है और वो भी उनका बेवजा उपरशिं करने क पाद कोई ना कोई रास्त जरूर चुपाए इस निलगिरी के जंगल में यह वहाँ जाकर ही बता चलेगा हुआ है इन गाओ आलों का स्वागत करने का तरीका बड़ा अगी है यह मारा स्वागत नहीं कर रहा है यह में देखकर नाखुष वैसे भी हम यह इन से भी ले लिनी आए हम लोग लोग निलगिरी की जंगल के उन आ रटों के पेट की तरज़ेरी का राज जान लिया है और हम वो जान करी रहेंगे लेकिए हम लोग स्याइडी से पर यहां पर कुछ चान बीन करने है आप लोगं को हम से तरने की कोई ज़रोत नहीं है दरना तो आपको पड़ेगा शेहरी बाभू और इधर से जाना दियोगे यह धरती हमारी करम भूमी है हमारी धरम भूमी है यहा अगर आप लोग आपकी बात मान सकते हैं लेकिन CID नहीं आगे बढ़ाएवे कदम पीछे लेती हैं और नहीं हमें तहकी कात करने से कोई रोग सकता है अगर आप लोग होने कोई हरकत की तो आपको खीक है, आप लोग अपना काम कर सकते हैं, लेकिन चानबीन करने से पहले आपको उनसे मिलना होगा, किसे मिलना पड़ेगा, आईये मिरसाथ, जलिए, आईये, मनसुक, अरे, एक हफते पहले मैंने तुछ से ऑपरेशन के लिए, एक दरजन कैंची, दो दरजन मोटी व इस तरह के नाइलोन का थागा, हाँ, है ना, जानवर कॉन सा है अपका? जानवर मतलब? अरे भाई, जानवर बड़ा होगा तो धागा भी ज्यादा अलगेगा ना, चमडी मोटी होती है ना उनकी, छोटा होगा तो एकाद मीटर में काम हो जाएगा, मतलब ये दागा जानवर होपे इस्तेमाल किया जाता है जी हाँ, आपको ये बात मालूम नहीं थी क्या? लेकि अम लोग सी आइडी से हैं, सी आइडी? जी हाँ, सी आइडी, हमारी जानचारी के हिसाब से अपरेशन करने के लिए सारा का धागा सिर्फ आपके पास मिलता है बात तो ठीक है, लेकिन हुआ क्या है? यहाँ पास के बस्टॉप से हमें एक औरत मेली है, जिसका ऑपरेशन किया गया है, और ऑपरेशन करने के बाद टाके इस धागे से लगाए गया है, और तो टाके इस धागे से, लेकिन आज कल तो कोई भी डॉक्टर इन धाओं से इंसानों पर टाके इस्तेमाल किया गया है, तीन तीन ओरतों पर? जहाँ तीन तीन ओरतों पर, वैसे यह सामगरी आप जहाँ सपलाई करते हैं, उनकी जानकारी तो होगी आपके पास? जहाँ, एक मिनट, यह लिजी जादा तर अपरेशन कर सामान, बड़े-ड़े क्लीनिक और सरकारी हास्पि परेशन करते ही होंगे, यह वो तो ठीक है लिकिनिकिल, लिकिनिये तेखो, बहुत से दवा खाने हैं जिनका लाइसेंस नमबर नहीं लिखा गया है, इसका मतलब यह डॉक्टर्स गैर कानूनी तरीके से डॉक्टरी कर रहे हैं, उसरा हो सकता है, सलिकिन इस रिश्टर्में देखो, उसरा इसकी से देखोऻह मनुआ अर लाइसेंस नही है आप उन्हें माल सब्लाइ कर राहे है, उनका पता तक नहीं आपके बस, वो क्या, आप से तो बात में ने बड़ते हैं, उससे पहले शहर की जितने भी दावा खाने इस जिनका लाइसेंस नही है, वह पे के लिए अस्पताल की खटिया पकड़नी होती ये दावा लो सुबाज शाम खाने के बाद ले लेना ठीक हो जाओंगे जे नमस्कार जुटन हम माइना कहता था दद्दू बिल्कुल सही कहते थे डाक्टर भगवान का रूफ होता है आप सही कह रहे हैं डाम जैसे करीबन के लिए डाक्टर भावू कितना कुछ नहीं करते हैं ने ने बाइग ऐसे कोई बात नहीं बगवान का दिया हुआ सब कुछ है अमारे पास इसलिए जन्त सेवा करते हैं बताईए आप दोनों मेंसे कौन बीमार है अब बीमार तो कौनों नहीं है डाक्टर थाइप बस थोड़ा सुख सुविदा का बंदबस्त हो जा आपका किर्पा हो जा मैं समझा नहीं चुटन है का है डाक्टर साब के अवरत का पेट का अपरेशन करवाना है अपरेशन? आप जार बखेगा तो है बस आपरेशन कर दीजिए देखी मैं अपरेशन नहीं करता मगर आपके पास अगर कोई डाक्टर है तो मैं अपना अपरेशन ठेटर भाड़े पर दे सकता हूँ साब डाक्टर तो हमारा कोई नहीं है एक मित्र है हमारे लेकिन क्या है कि डाक्टरी का लाइसन्स नहीं है उनके पास चलेगा चलेगा यहां पर जो भी डाक्टर अपरेशन करता है उसके पास लाइसन्स नहीं रहता तो मतलब कौनो टेंशन मेंचन आही है यह कुई नहीं बात नहीं है हर महिने एकाद पार्टी आ जाती है, ऐसा ओप्रेशन करने अच्छा, महिने में कौन-कौन आता है कुछ, बताएंगे का? तुम्हे क्या लेना देना उसे? ओप्रेशन करवाना है तो बोलो, एक गंटे के बीस हजार रुपे बीस हजार? बढ़े भाईया, बाप्तर बाबु को कितने साल का सजा होगा हमालाद में? अज यही तक्रीबना आप बीस साल का तो होगा बीस साल? बाबु? क्या भक्मास कर रहे हो तुम्हे तो मैं तुम्हारी मदद कर रहा हूँ और तुम्हे धमका रहे हूँ? कौन हो आप लोग? डाक्टर सहाब का है कि आपके पास जो डाक्टर्स आते हैं ना उनके पास लाइसंस नहीं होता है लेकिन क्या है कि हमारे पास आपको पकड़ने का लाइसंस है यह देखिए, यह देखिए C.I.D? C.I.D. Sir, मुझे माफ कर दीजिए, मुझे गलती हो गई माफ कर दीजिए? पहलिए पता महिने में कौन कोन आता है एक बार यहां पी आपरेशन करवाने के लिए कायर कानूनी तरीके से है What? Sir, गाउ के दो-चर गुंडे, गाउ की कुछ औरतों को लेके आते गाउ की ओरतों को लेके आते हैं या फिर जंगल की ओरतों को, है? शाय जंगल में रहने वाली ओरते हैं लेकिन किस चीज का ओपरेशन होता है वो मुझे नहीं मालूँ एक सच सच गोल, छूट मदोल, समझा? सर, मैं सच कह रहा हूँ, मैं पैसे लेके दो गुंटे के लिए बाहर चला जाता हूँ और, और क्या पता है उसके बारे में? सर, एक बात है, जो भी औरते अपने अप्रेशन कवराने के लिए आती थी, वो अपनी मर्जी से आती थी अपनी मर्जी से आती थी? किना जोड जबरदस्ती के, सरी कैसे मुम्किन हो सकता है? उन गुंडों की तस्वीर बनवानी होगी आपको जी सर, जो भी आप कहेंगे एक बात समझ में नहीं आ रही है कोई भी औरत चान बूच कर अपने आपको मौत के मूँ में क्यों डालेगी जान बात वहाँ है आप ढवारा भी जा करना तुझार जाटाए बनराज भाई यह सेरी बाबु कह रहा है कि यह सी आडी से हैं और यह स्टैनबिन करने आए तो आप हैं इस गाउओ के करता धरता बनराज भाई भाई तर लोग हमको भाई कहते हैं इसज़त देते हैं भई, आप भी हमारे सवाल का जवाब दे दीजे, हम भी आपको बहुत इसज़त देंगे, अब जैसा देश, पुर्णी नहीं हैं, देखो, हम किसी सियाडी ब्याडी पनी जानते हैं, यहां हमारी हुकूमत चलती है, हमारा राज है यहां, तुम अगर हमसे सवाल पूछना चाहते हो, तो हमारे साथ, दो-दो हाथ करना पड़ेगा, अगर तुम जीते, तो हम तुम तुम्हारे एक नहीं, दो-दो सवालों के जवाब देंगे, अगर हम जीते, तो तुमको यहां से, आली हाथ जाना पड़ेगा, मनमंजूर। तुम सबड़े, तो हमसे करना हिदागी, तो दोगाएम, तो हमसेल कर दो हो सबस da, आली है । तुम क्राथ करता प्लऴखाय경ал का झाली है, वाब तुम का मुझान। अब मेरे सवालों कर जवाब देगा या और खातिव दानी कुरू तरही है अब कर जाएगा कहा है अब यह क्या है यह यह सुनने के लिए तुने जल्दी बुलाया है उमको तेरा गाना अरे गाह नहीं रहा हूं बॉस गुनगुना रहा हूं दोनों में फर्क होता है अर बुलाया मैने आपको इसलिए ताकि आपसे यह सुन सको वा सालう के कुछ बाद है तुझ में वा सालुनके कुछ बाद है तुझ में ऐसे मैं कहो हूं क्यों तुने यह पता लगाया किन औरतों के उपड़ जी जो सर्जिरी के निशान है वो क्यों है पता लगा लिया मैंने पता लगा लिया है कि इन दोनों के पेट पर वो सर्जरी का निशान कैसा है मतलब डॉक्टर सारुंके ने अपना दिमाग लगा लिया है क्या पता लगा लिया आपने इन दोनों औरतों का इस्तेमाल इन्सानी कूरियर के तरह से हो रहा था क्या? इन औरतों को इन्सानी कूरियर की तरह स्तेमाल किया गया है हाँ इन दोनों के पेट को काट कर कोई चीज जबरदस्ती इनके पेट के अंदर रखी गई और फिर पेट को सिल दिया गया और दोनों के पेट पर दो दो बार काटने के निशान है दो बार के टांके हैं अलग-अलग किसम के अब मतलब सर मतलब यह के पहले इनके पेट को काट कर कोई चीज जबरदस्ती इनके पेट के अंदर रखी गई और पेट को सिल दिया और बाद में टांके काट कर वो चीज बाहर निकाली गई और फिर से टांके लगा करके पेट को सिल दिया गया मतलब इन पेचारी औरतों को स्मगलिंग के लिए इसमाल किया गया निकिन तुझे पता कैसे चला सारूं के बोस जब वो चीज जब जबर्दस्ती इनके पेट के अंदर रखी गई तो इनके पेट की कुछ मासपेशियां फट गई थे और उसमें जगे बन गई कुछ रखने के लिए अगर ये पहली औरत के साथ भी ऐसा ही हुआ तो पता कैसे नहीं चला वो इसलिए के जब उस औरत को अस्पताल में लाया गया वो जिन्दा थी और जब तक मैं उसकी जाँच करता उसकी मासपेशियों के घाव अपने आप भर गए थे लेकिर इन दौनों औरतों को अस्पताल में जब लाया गया ये मर्चू किती इसलिए घाव बरने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता स्मगलिंग करने के बहुत सारे तरीके आज तक देखें लेकिन सबसे अजीब तो ये है डौक्टर सर इनके पेट में रखा कया गया था वो पता नहीं जल पाया वो पता लगाना पड़ेगा आज सर ये तो पता लगाना ही पड़ेगा कि आखिर ये तसकरी किस चीज की हो रही थी सचीन पता तो लगा ही लेंगे कि किस चीज की तसकरी की जा रही थी लेकिन है कौन ये तेड़ा दिमाग जिसने पेचारी गरीब औरोदों का इस तरह से इस्तमाल किया है है कौन ये कर जो ब्रवाराज बंदाज अब जना आपने लोगों के सामनी अपनी नाग कैसे कटा सक्ता था तिसलिए मैंने लोगों के सामनी आपसे दुद्धो हाथ करने की चनूती जीति थी आप आफ जीज़गा है यह मंख कर दू तुमाहां से भागे क्यों यहां? सब्सक्राइब बात करें और यह जंगल के लगणी के बात कर रहे हैं जंगल के लखडी के बात कर रहा है जंगल की ओर तों को नील्गिरी के जंगल से मुंबई लाया जाता है इनका पेट काट के टाके लगाए जाते हैं पेट के टाके? हाँ मैं ऐसा कुछ नहीं यांता साफ मैं सच्छी बता हूं साफ अगर हमारे गाव में को एंजाना अजी भूच जाता तो हम लोग उसको चितावने जेकर के छोड़ देते हैं लेकि ये निलगिरी के लो बहुत खतानाक हो है साफ एक बार मैंने अपने कुछ शाथ्यों को निलगिर के जिंडर है भीजा था कबजा करने के लिए पता ही साफ वो कहां गया आस्मान खागया कि जमिनिकल की अब आसर अब आपिस निया था आसर क्या? किस चीज की स्मंगलिंग साफ चीक की साफ नो पता लागाता हूँ ओके यसी भी साब का फोन था उन अड़तों का पेट काटकर उनमें कोई चीज रखी जाती थी प्रगिलिंग करने के लिए मन्राच नियलगिरी के जंगल में इसे कौन से कीम्टी चीज है जिसकी तशकरी के कोई इतनी घिनोनी अरकत करें गा ऐसे को चीज है निस आब मैं जंगल के चपए-चपे के तो साफ अगर यहां ऐसे कोई चीज होती वहत है अजीब बात है. जब जंगल वासी किसी बाहर वाले को जंगल में जिन्दा ही नहीं छोड़ते थे. तब पीन सालों तक उन्होंने अर्के अलिजिस्ट को यहां काम कैसे हुद्धे है. तो साकेल हो जिसका पता लगा नहागा जिसने निलगीरी के जंगल में इतना समय बिताया वो इस जंगल के चप़े चप़े से वाकिफ है जब देते काम करो जंगल की तलाशी लेनी की तयारी करो आप जी मैं शुष्मिता, निशिकान की पत्मी अच्छा, हमें निशिकान जी से ही मिलना है लेकिन वो तो दो साल पहले ही गुजर गए माप कीज़ेगा आप आप, हमें पता नहीं था कैसे महत हुए उनकी? अब मैं क्या बता हूँ निशिकान निशिकान निलगिरी के जंगलों में कुछ अमूलिय वस्तु की खुच करने गए थे तीन साल वहां पर रहे भी पर उन्हें वहां पर कुछ नहीं मिला पर जब लोटे तो बहुत खुश थे यदिनी मेहनत के बाद उन्हें कुछ मिला नहीं फिर भी वह खुश थे क्यों? क्योंकि सरकार ने उन्हें आर्केलोजी के लिए नेशनल प्राइड एवर्ट देने का फैसला लिया था और उन्हें कुछ सर्टिपिकेट और मैडल भी मिलने वाले थे पर जब वह एवर्ट फंक्षिन से लौट रहे थे तब उनकी गाड़ी का एक्सिडेंट हो गया उसमें आग लग गई और उसमें निशीकान पी जल कर मर गए किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि ऐसी मौत हो जाएगी उनके जी मुझे पता था और ये बात निशीकान को भी पता थी मैंने कई बार निशीकान को समझाने की कुशिश की लेकिन उनों ने मेरी एक भी नहीं सुनी और निशीकान जी जानते थे कि उनकी मौत होने वाली जी आखिर निगल गिरी के जंगल के अभी शाप से कब तक बचे रहते वो इस कैसे बाते कर रहे हैं सुशमें ताजी इतनी पड़ी लिखी होकर आप शाप अभी शाप ऐसी बातों भी यकिन रखती हैं मुझे ग्यान है तबी तो विश्वास है उस खौपनाक अभी शाप के मताबिक उस जंगल वासियों के अलवा जो भी कोई उस जंगल में खुसने की कोशिश करेगा तो नील गीरी जंगल के देउता उस पर क्रोटित हो जाएंगे और उसे कभी शमानी करेंगे आग की बारिश करके नील गीरी जंगल के देउता उस पापी को जलाकर राख कर देंगे और निशी कांट की मौत भी जलने से हुई है ये आप का अंद विश्वास है सुश्मिता जी इस हकिकत के बारे में निशी कांथ ने खुद रिसार्ज करके पता लगया थो और ये आज की बात नहीं है हजारों साल पहले की बात है सर जंगलों में जंगली जानवर होते हैं न? फ्रेडी, जंगली जानवर तो जंगल में ही होंगे न ये बात तो है सर, मगर उन जंगली जानवरों ने हम पर हमला कर दिया तो ये सर, क्या? जी क्या होँ सर? एसीप सर का फोन था, उन्होंने उस प्राचीन का उस आर्कियोलिजिस्ट के बारे में पता लगा इसकी तो दो साल पहले ही महत हो चुकी है ये तो बाच बुरा हुआ सो तो है विनीत एसीप सर ने ये भी बताया कि दो साल पहले उनको सरकार की होड से कोई पुरसकार दिया गया और जब पुरसकार मिलने के बाद वो खर लोट रह थे तो रास्ते में उनकी गाड़ी को आग लग गई और जल के वो मर गए उनकी पत्नी का कहना है कि नीलगरी के जंगल में जाने के वज़े से उने श्राप लगा कैसा श्राप पड़ी उनकी पत्नी का मानना है कि नीलगरी के जंगलों में जंगली लोगों के अलावा अगर कोई और जाता है तो उसे जंगल के देवताग श्राप लगता है उस पर आग की बारिश होती है अरे मापरे फिर तो हमको भी श्राप लगेगा और हम पड़ भी आग की बरसा दोगी या पेधी भी आसी चीजों में मानते होते हैं है नई सर्क वह बात नहीं है मगर साउधानी बरतने में ही समझदारी है ना अब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर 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 दो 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 मैं आखरी बार पूछ रहा हूँ, पता हो, क्यों बारना चाहते थे हमें? अडे यार, ये कब से टाक्टुक टाक्टुक किये जा रहा है? सरल, सिधी, हिंदी भाषा नहीं आती क्या? आप लोग कौन है? और इसे बांद के क्यों रखा है? आप कौन है? और हमसे ये क्यों पूछ रहा है? किसके कहने पर चलाई थे? ची, मैं कोशिश करके देखता हूँ. ये क्या कह रहा है? मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ, बगार ठीक से समझ नहीं पा रहा हूँ. आपको देखकर ये बिलकुल सहम गया है? मैं इन लोगों का ख्याल लगता हूँ, बीमारी में इनकी सेवा करता हूँ. इसलिए जंगल के वासी मेरा आधर सम्मान करते हैं. इसके हाथ पर ये गोदन है, कमसे कम इसका मतलब तो समझा सकते हैं आप? देखिये जैसा कि मैंने कहा, मैं ठीक से तो नहीं जानता, कोशिश करके देखता हूँ. इस पर पौरानिक भाषा में ये लिखा है, जिसका मतलब ये है, कि ये आदमी जंगल के देवता का सिपाही है, और देवता द्वारा दी गई भेट की रक्षा करना, इसका करम और धरम है. देवता का सिपाही सरकारी सिपाही पे गोलियां चला गा है? ये लोग इस जंगल को अपनी जनम भूमी मानते हैं, और इसकी सुरक्षा करना अपना कर्थवी समझते हैं. इन लोगों का मानना है कि अगर बाहर का कोई इनसान इस जंगल में प्रवेश करेगा, तो जंगल के देवता नाराज हो जाएंगे, और उन पर आग की बारिश होगी. फिर आग की बारिश? ये आग की बारिश का मतलब क्या है? हो सकता है ये सब काल्पनिक हो, लेकिन इन लोगों का इस बात पर बहुत भरोसा है. ये तो मर्क है? मर्क है? अरे? ये तो से ही से लोट? क्या हो गया इस? लगता है इसे जंगल के देवता का श्राफ लग गया. मास्टर जी, आप भी इन बातों पर विश्वास करते हैं? देखिए, आप लोग यैसा समझना चाहते हैं, समझ लिजिए. लेकिन मुझे ऐसा लगता है. इसने आप लोगों से बातशीत की, इसलिए गाओं के देवता का श्राफ इसको लग गया. मास्टर जी, कोई श्राफ राफ नहीं होता है. पिनित, डॉक्टर सालंके को फोन लगाओ. वो यहां आएंगे और बताएंगे कि इसकी मौत कैसे हुई. मैं कम इन प्लीज? अरे, आईए, आईए, आपको कौन रोख सकता है? कुछ हुग गया. क्या बोला? नहीं तो, कुछ नहीं. मैं वो जाने के लिए आया था को नीलगिरी वाले केस का मस्तल सुल्जा क्या? ताइम पास करने आया है. नहीं टाइम पास नहीं है, जो पूछ रहा हूँ बता हूना, वो आग की बारिश वाले गुत्ती सुल्जी की नहीं है? सानुखे, तो आग की बारिश की बात ही मत कर, दिमाग कराब हुआ है, मालू मैं? पर वो, अर्के अलोगिस की बीवी, उसके वादे हो निलगिरी का मास्टर जी और अब तू. तू भी कैसा अगनी है, ऐसे पारानिक चीजों पर विश्वास रखता है दू, आग की बारिश? अरे विश्वास नहीं रखता बॉस, बलकि मैं ये बताने के लिए आया हूँ को आग की बारिश आखिर है क्या चीज? अर तू पर बता ना? अरे आग की बारिश तो मेरी जेव में है, इस तरह पेंड़िव लगाओ कम्प्यूटर में? सर्थ आओ यह दखो बस, यह उल्का पिंड, इन्ने आप उल्का तारा भी कह सकते हैं Meteorites or commits इंजाट्ली, अंग्रेजी में यही कहते हैं बस वैसे तो यह उल्का पिंड रमांड में चक्कर लगाते रहते हैं लेकिन कभी-कभी धर्ती के गुरुत्वाकरशन ग्रेपिटेशनल फोर्स की वज़े से जब धर्ती की तरह बढ़ने लगते हैं तो धर्ती के अंदर घुशने के लिए इने धर्ती के वातावरन को चीर करके आना पड़ता है और ऐसा करने के लिए इन गुरुत्वाकरशन की वज़े से इसमे ऐक जबरतस्थ गर्षन होता है जिसकी वज़े से इनका तापमान बढ़ जाता है कभी-कभी तो इनका तापमान 10,000 डिग्री से बी ज्यादा हो जाता है 10,000 डिग्री से भी ज्यादा तब तो ये आग के गोले बंग जाते ही और जब ये धर्ती के तरफ गिरने लगते हैं तो लगता होगा आग के बारिश हो रही है और बॉस मेरी रिसर्च बताती है कि हसारों साल पेले निलगिरी के जंगलों में ऐसी ही आग की बारिश हुई थी और शायद इसलिए निलगिरी के जंगल में रहने वाले लोगों को लगता होगा कि अगर कोई बाहर का आदमी उनकी जमीन पर पैर रखे उनकी देवताओं की इजाजत के बगए तो देवताओं को गुस्सा आता होगा और वो आपकी बारिच करते होंगे उसका आविनेत अच्छा थीक है ओकी यार साडूंके तुन्ये तो कमाल का रिसरच कर दिया यार तुझे तो गिफ्ट देनी पड़ेगी तुझे तो जरूर दो आज़ा आज़ा दो साडूंके तुझे मैं निलगिरी के जंगल की सफर करवाता हूँ नहीं, मैं निलगिरी के जंगलों में क्या करूँगा, नहीं बॉस, मैं अपनी लेप में ठीक हूँ या आपे डरता क्या है, वहां को या आग की बारिशवारी नहीं होने वाली है पिर भी यार साडूंकिये, वहाँ पर एक निलगिरी वासी की मौत हुई है हमारे लोगों की आखों के सामने और मैं चाहता हूँ कि तू वहाँ चले जाए तुम नहीं आओगे पिकनिक है नहीं, मतलब तुम होते तो अब अभी जितार है और भावी के हाथ का सलाद भी लेके जाना साथ में भावी का नाम नहीं लेना यार, समझा? क्या यार, फसा देते हो तुम लोग यार बाई साफ, तीम दस्टी देना अडिया साफ अरे बापने बाप अईया ऐसे कई रहसे हैं, जिनके राज हम अभी तक जान नहीं पाएं आफिर ये सब कर कौन रहा है और ये सब करने के पीछे है, उसका मकसद क्या है जंगल में रहने वाले लोग पंदू के लेके घूम रहें, ये सब हत्यार उनके पास आये कहां से उसलिए बचारे काउवाले जंगल में कदम रखने से भीटाता है, इन्हें अपनी चांग गवाने का खतरा है वाल और आखिर ये नील किरी के जंगलों में चल क्या रहा है और वो भगवान का अशिर्वात, आखिर वो चीज क्या है जिसे ये लोग भगवान की भेट समझते हैं? कोई बहुती खास बहुती है नोखी वस्तू जिसको इन जंगलवासियों ने कभी देखा नहीं और कोई तो कारण है जिसकी वज़े से इन जंगलवासियों को लगता है कि भगवान ने ये वस्तू खास करूनी के लिए बेजी है और वो आदमी जिसे हमने जंगल में पकड़ा था जंगल का सिपाई था जंगलवासियों ने उसे उस खास बेट की रक्षा के लिए तैनात किया हुआ था मुझे लगता है ये जंगलवाले अनपढ़ है ना समझ है जरूर कोई आदमी है जो इनके दिमाग में चीज़ें डाल रहा है लेकिन कौन? सर अमुझे लगता है सब जानने के लिए हमें जंगल में चापा मारना चाहिए हमँ अपनी पूरी ताकत और पूरी तैयारी के साथ जंगल में जाना ह今天 ही होगए हाँ सर अ मेरे दिमांग में भी यही बात चल रहे है जब तख हम उस जंगल की खात नहीं चानेंगे पाइसे कॉन परेगा आप इस पर गुस्सा मत कीजिए इसे जाने दीजिए पैसे यहाम पर देंगे लो इन लोगों को भगवान को परसाथ समझो जो आज तुम इनके वज्या सबच गए मेरी तबीयत खराब है मैं घर जाना चाहता हूँ तबीयत ठीक निदी पहले बोलना चाहता न जा जाओ यहां से नी दौर समानता नुक्सान करो गए जल्दी जा भाई कि लागे मुझे कुछ कर पड़ लग रहा है मैं देखते हैसे चला कि पीछा करते हैं इसका रक्षा करनी होगी रक्षा करनी ही होगी है जीवात में दिखाएं ने देदा हैगा माफ की जीगा अ हुआ है पुआ पुआ है पुआ है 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 सुरक्षित है भगवान की धरोहर सुरक्षित है मगर कब तक शहर के लोग हिसे जूनते हुए यहां तक आ गए तो यह है भगवान का उपहर लाओ हमें देदो नहीं कभी नहीं तुम सब लाग्ची हो राक्षास हो हमारे देवता के आशिवात को हमसे छीनना चाहते हो देखो तुब चाब ये बॉक्स हमारे हावाले कर दो बढ़ना हो बढ़ना क्या तो मैं अपने प्राणों की आहूत हम पर विश्वास करो हम सी आईडी से हम जूट बोला है तुम सब तुम शहर के लोग अभिशाब बन के आयो हमारे लिए तेखो हम जंगल वास्यों का धरुवर नहीं चीनना चाहते हम असूस गुनेगार को पकड़ना चाहते हैं जो नील गिरी के जंगल की भोली भाली ओर तुम को दस्करी के लिए इस्तमाल कर रहा है हम उस राक्षस को पकड़ना चाहते हैं क्या तुम उन भोली भाली ओर्तों को नहीं पचाना चाहते हैं नहीं आप लोग का ये इरादा नहीं है मैंने आपकी बाते सुनी हैं आप इस नील गिरी के जंगल को बर्बात कर देना यहां के जीवन और यहां की शांती को नश्ट कर देना चाहते हैं बात सुनों, हम जंगल को बरबात करने नहीं आये हम उन दुश्मनों को पकड़ने आये हैं जो बंदूक लेके गुमरे जंगलों में वही असली दुश्मन ये जंगल के समझे हैं हाँ, हम तुमारे दोस्त हैं दुश्मन नहीं हम पर विश्वास रोको, प्लीज, हम पर विश्वास रोको मगर लाओ ये बॉक समें देतो ठीक है साब, आप लोग इसकी रख्षा कीजिएगा किसी गलत हाथ होए मत पढ़ने दीजिगा साब ये बैंगनी पत्थर, इसे तुम भगवान का उपहार मानते हो इन बैंगनी रंग के पत्थरों को तुम भगवान की भेड़ समझते थे आपको कदर नहीं है इनकी साब, ये उपहार है भगवान का हमारे लिए उपर से गी रही है ये साब चमतकार है ये साब भगवान का चमतकार हमारे लिए सादुके साब ये सर आप सीफ हाउस पहुंचे है क्या बात है दोके साब आप इस पथर को इतने गौर से कि देखे जारे है अस पत्थर में कोई खास बात है कि खास बात है बहुत ही खास बात है ये टेफाइट पत्थर है बहुत ही किंती है क्या ये पत्थर किंती है एक ग्राम टेफाइट की कीमत कम से कम 10,000,000,000 अले बापरे और ये जो इस सारे पत्थर तुम लोगों को मिले है इनकी कीमत कम से कम 25 तुम बिल्कुल ठीक कह रहो, इन पत्फरों की ही तसकरी हो रही थी उन अरतों के जरिये हमें यह पता करना चाहिए कि इन पत्थरों के तसकरी के पीछे इसका हाथ लिकिन यह पत्थर निलगरी के जंगलों में आये कहा था वरसों पहले जिस मीटियोर की वज़े से आग की बारिश हुई थी यह उसी के तुक्डे है जो जमीन पर गिर कर टैफाइट पत्थर में बदल गए हमें नीलगरी के जंगलों में एक बार फिर से जाकर के उस जमीन की अच्छी तरह से जाच करने जाए हम नीलगरी के जंगल म है तो यह जंगलवासी है कहां सर मुझे तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है तो रुखर जैसे चीज है वहां देखाऊ तो आदमी देखे हैं औरे हां यह गौगल तो बड़ा ही कमाल का है बंधिरे में भी आदमी दिखाई देते हैं वे तीरे बोला चाहिए उन जंगलवास कि सुनने की शक्ति बहुत देज होती है अंदर चलके देख्था यहां तो कोई में यह सर चितरसे तलाशीलो, कोई ना कोई सुराग जरूर मेलेगा सर इदे की सर, नोट्टो की घट्ट्टिया और रिटाफाईट पत्थर? इसने सर, रिटाफाईट के पत्थर, इनकी कीमत्तों करोणों में होगी ऐसा कौन हो सकते हैं, जो नीलगिरी की अमूलले अमानियात को चुराणी की साजिश करूए पत्त्रा कोई अरे, यह कोन है? खोलो इन, कलती से जंगल में आ गया होंगे, और जंगलवासियों ने यहां जुपरदस्ती बंदी बना कर रखा होंगा पानी, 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 पानी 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 कौन है आप और किसने के आपके साथ यह सो? आप लग कौन हो? हम लोग C.I.D. से, हमने यहां जंगल पर चापा मारा अगवान का लाख लाख शुक्र है आपको मेरा संदेश मिल गया वह आप है? इसने उस औरत की कलाई पर C.I.D. हेल्प लिखा था? मैंने ही वह संदेश लिखा था मैं एक डॉक्टर हूँ दो साल पहले बिलगिरी में मुझे भीजा गया था चंगल वासियों की तबियत बहुत मिकड़ गई थी लेकिन मुझे अगवा कर लिया गया और दो साल तक मुझे इसी तरह बंदी बना कर रखा था किसने अगवा किया था आपको? पता नहीं मैंने उनका चेहरा नहीं देखा है लेकिन इन लोगों ने आपको यहाँ दो साल तक इस तरह से क्यों? क्योंके उनको मेरी जरुवत थी कैसी जरुवत? जंगल की गरीव वारतों का पेट काटकर मैं उसमें ट्रेफाइट पत्थर भरा करता था इस तरह यह लोग तशकर ही करते हैं अगर मैं ऐसा नहीं करता तो वो लोग मुझे मार डालते हैं इसलिए उस औरत गुडिया की कलाई पर वो संदेश लिखा था बस यही उव्यूत थी कि आप लोग आएगे मुझे और उन औरतों को इस नर्ग से बता देगे तो वो डॉक्टर आप है? हाँ कौन चला रहा है यह राके? किसके इशारे पर हो रहा है सो? पता नहीं मैंने सिर्फ उसकी आवाज सुनी है जब वो मुझे यहां मिलने आता है तो मेरे पांखों पर पढ़ती होती है वो आपसे इस छोपड़े में मिलने आता है? हाँ यह क्या है? सेटिफिकेट मेटल तो यह है इसका हाथ है इस पूरे राकेट के पीछे अरे डॉक्टर साहब इतनी जल्दी भी क्या है? देख लीजे कहीं कोई जरूरी सामान छूट तो नहीं गया जंगल के अंदर एक जोपड़ा जोपड़े के अंदर एक बकसा बकसे के अंदर एक सर्टिफिकेट एक मेडल और इन में छुपा एक रास क्यों डॉक्ट साहब? बेटा मैं कोई ठक्टर वक्टर नहीं हूँ मैं तो इस गाउं का घरीब मास्टर जी हूँ मास्टर जी या फिर मास्टर माइंड टेफाइड की स्मगलिंग का राकेट आप ही चलाते हैं ना? टेफाइड जंगल से बाहर निकालने के लिए जंगल की मासूम ओरतों का पेट काट कर उन्हें कुरियर का पैकेज मना कर घुदमालमाल होना चाहते थे ये कैसा आरोप लगा रहे हैं आप लोग मुश्वर मैं तो गाउं का एक गरीब मास्टर जी हूँ जो इस केस की तह तक पहुँचने में आप लोगों की मदद कर रहा हूँ मुझे नहीं पता कि ये टे-टे-टे-टे-टे-टे-वाइट पत्थर है ओ, हम तो भूली गए थे कि आप एक करीब लाचार गाउंवाले हैं आप को कैसे पता होगा कि उस पत्थरों की कीमत क्या है वही तो आप लोगों को गलत फैमी हुई है गाउं का बुढ़ा मास्टर इन पत्थरों की कीमत से अंजान हो सकता है लेकिन डॉक्टर निशेकान नहीं नेशनल प्राइड अवाड जीतने वाले अर्के अलिजिस्ट को तो पूरा गयान होगा और होना भी चाहिए एक कदम भी आगे मत बढ़ाना बरना जरा ध्यान से देखो डोक्टर साब हमारे हाथ में बंदूख है ये चाको हमारा क्या बिगाड लेगा ये कोई आम चाको नहीं है इस चाको की धार पे मैंने जहरेले पौधे का लेप लगाया हुआ है ये वही जहर है जिससे उस आदमी की मौत हुई थी हाँ उस आदमी के हाथ का टेटू देखते समये मैंने उसके हाथ में छोटा सा पिंच उबो दिया था जिसमें ये जहर लगा हुआ था कुछी पल में तुम भी ब्यूरो में कैद हो गया इससे तो अच्छा होगा के मैं अपनी जंदगी खुथ ही कर्म कर दो चबर कोई प्रॉब्लम नहीं है डॉक्टर साब हमारे डॉक्टर सालूं के साब ने जहर को बेशर करने की दवाई दी है एंटीडोट लगा किस नाम से बुलाये तुमको निशिकांग जी या फिर मास्तर जी जब मैं नीलगरी के जंगलों में प्राची इन चीजों की खोच के लिए खुदाई कर रहा था तो मुझे टेपाइट पत्थर मिला और उसे देखते ही मेरे मन में लालचा के क्योंके मैं जाता था कि वो पत्थर बहुत कीमती और मॉमूल यह है और पिर मैंने उस बेश कीमती पत्थर को हासिल करने का एक प्लाट बढाया अपनी ही मौत का प्लाट है ना अपनी गाड़ी में बिठा दिया किसी को और लगा दिया और उस गाड़ी जलने की आग में जल गया निशिकान और पैदा हुआ एक राकशस मास्टर जी लेकर एक बात समझ भी नहीं है कि नील गिरी के जंगल के रहने वाले लोगों ने तो में जंगल में वापस कैसी जाने दिया गुदाई के दोरान मैं तीन साल तक वहां रहता हुआ और मैंने उनके तौर तरीके सीख लिये थे और जब मैं तुबारा वहां पहुचा मास्टर जी के रूप में तो मैं ने उस बात का फाइदा उठाया और उन लोगों की खूब सेवा की जिसे वो लोग पुछ पर और ज्यादा भरोसा करने लगेते और उस भरोसे का गलत फाइदा उठाया तुमने टफाइट के स्मगलिंग शुरू कर दी लेकिन एक बात समझ में नहीं आए स्मगलिंग करने के लिए क्या ज़रूरत थी उन और उरतों का पेट पाड़ने की और कोई तरीका नहीं था और कोई रास्ता नहीं इसना मेरे पास इसलिए मैंने निलगिरी गाउ के एक सामान उसे डॉक्टर को अगवा कर लिया और गाउ की ओरते जब अपने पेट के दर्ट के इलाज के लिए वहां आती थी तो वो डॉक्टर उसके पेट की सरीए करके टफाइट पत्तर को उसमें छिपा देता और फिर हम उसे शेहर बेज देते थे उन उड़तों के घर वाले उनके पार में पुछते नहीं थे मैं उने सब्जा देता कि वो जंगल के किसी जानवर का शिकार हो गई होगी और वो लोग आसानी से मेरी बात को माल लिया कर लेते और तुमारे इस गाओं के क्लिनिक में पेट काट कर टाफाइड पथर भारे जाते थे और जिस क्लिनिक में हम लोग गए वहां पेट काट कर ये पथर निकाले जाते थे राइट? हाँ पैसा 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 हुमारे इस पैसों के लालत ने नजाने कितने ही दोट और को की जाने ली इंसान के रूप में राक्षस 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 रैसी राक्षस का अन्त पासे के फंदे पर गी हो